नमस्कार, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Sudesh Choudhary और आज हम करने जा रहे हैं हमारी हिंदी व्याकरण का एक विषय जो कि है पद परिचय। तो चलिए आरंभ करते हैं।
आज हम बात करते हैं पद परिचय की। पद मैंने पहले ही अपनी जो वाच्य की वीडियो थी उसमें बताया था कि कोई भी शब्द जब तक अकेला होता है वो शब्द होता है, लेकिन जब उस शब्द को व्याकरणिक नियमों से युक्त कर कर एक वाक्य बना दिया जाता है तो वो पद बन जाता है। जैसे कि आपके सामने है, विद्यालय एक शब्द है, लेकिन मैं विद्यालय जाती हूँ इस वाक्य में विद्यालय शब्द का इस्तेमाल किया गया है। अब जो विद्यालय है वो एक पद है, जाती हूँ वो भी एक पद है, मैं हूँ वो भी एक पद है। जब कोई शब्द या वाक्य में प्रयुक्त होता है तब उसका व्याकरणिक महत्व होता है और उसे पद कहा जाता है। व्याकरणिक महत्व कैसे होता है कि जैसे कोई शब्द अकेला होता है वो शब्द होता है, वर्णों से मिलकर शब्द बनता है, लेकिन व्याकरणिक महत्व यानी जब वो एक वाक्य में प्रयुक्त होता है तो वो या तो संज्ञा होगी या सर्वनाम होगा या वो क्रिया विशेषण होगी या वो आ, आ, काल के लिए इस्तेमाल होगा, यानी उसका कोई ना कोई अपना एक महत्व अवश्य होगा, इसलिए उसको क्या कहा जाता है, पद कहा जाता है। और उसका आज हम करेंगे पद का परिचय। आपके सामने है पद और पद में अंतर, शब्द और पद में अंतर। मैंने बताया, ये आपको समझाई दिया है कि वर्णों के क्रमबद्ध व सार्थक समूह को वर्णों से मिलकर जब बनते हैं उनको शब्द कहते हैं और वाक्य में व्याकरणिक महत्व को पद कहते हैं। जैसे कि देखो, नेताजी भाषण दे रहे हैं, मेरी टोपी लाल है, मैं पढ़ रहा हूँ। अब ये जो तीन वाक्य आपके सामने हैं, नेताजी भाषण दे रहे हैं, मेरी टोपी लाल है, मैं पढ़ रहा हूँ। अब इसमें नेताजी को थोड़ा सा गहरे रंग में दिखाया गया है, जबकि मेरी टोपी लाल को गहरे रंग में दिखाया गया और मैं जो है वो गहरे काले रंग में दिखाया गया है। तो जो ये नेताजी लाल और मैं है, ये अब पद हैं, अब ये शब्द नहीं है, क्योंकि ये व्याकरणिक नियमों से बद्ध होकर वाक्य में प्रयुक्त किए गए हैं, तो ये पद हैं। अब इन पद को हम कैसे, इन पद का हमें क्या देना है, परिचय देना है, वो हम कैसे देंगे वो देखिए। अब देखिए, जैसे हमने पद परिचय नेताजी, नेताजी जो वो गहरे रंग में था शब्द, उस पद का हमें परिचय देना है। तो पहले तो वो क्या है, अभी नेताजी है तो संज्ञा है, और हमें पता है संज्ञा किसे कहते हैं, किसी भी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, भाव आदि का जो बोध करवाता है उसको संज्ञा कहते हैं। अब हमें पता है नेताजी कोई विशेष नाम नहीं है, तो हमें ये जानते कि जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। इसी प्रकार से लाल है, लाल शब्द टोपी के लिए इस्तेमाल हुआ है, विशेषण है। हमें पता है विशेषण कहते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसको विशेषण कहते हैं।
अब हमें विशेषण के भेद भी पता है, तो लेकिन लाल रंग है वो कौन सा विशेषण है? गुणवाचक विशेषण है। इसी तरह से मैं है सर्वनाम। अब हमें मैं का भी पता है कि जो संज्ञा या आ, जो संज्ञा के स्थान पे जो शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है वो सर्वनाम होते हैं। अब ये मैं वो कौन सा सर्वनाम है? वो पुरुषवाचक सर्वनाम है। ये भी हमने किए थे उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। तो इस प्रकार से वाक्यों में प्रयुक्त पदों की व्याकरण की दृष्टि से जो पहचान स्पष्ट की जाए या व्याकरण के अनुसार जो परिचय बताया जाए उसी को ही क्या कहते हैं? पद परिचय कहते हैं। अब देखिए पद परिचय में हम क्या क्या बताते हैं। अगर हम किसी संज्ञा के बारे में बताते हैं तो हम उसका भेद बताएंगे, लिंग बताएंगे, फिर उसका वचन भी, फिर कारक भी, फिर उसका क्रिया से क्या संबंध है। सर्वनाम के बारे में बताएंगे तो हम सर्वनाम बताएंगे, गुणवाचक है, निश्चयवाचक है, उसका भेद बताएंगे, लिंग बताएंगे, वचन बताएंगे, फिर कारक बताएंगे। इसी प्रकार से विशेषण के लिए हम भेद बताएंगे, उसकी अवस्था बताएंगे, यानी कि उसका क्या विशेषण है, गुणवाचक है, सर्वनाम है, क्या गुणवाचक है, कैसे है। फिर लिंग वचन भी बताएंगे, वो किसके लिए प्रयुक्त हुआ है उसका विशेष बताएंगे। फिर क्रिया, क्रिया का भी भेद बताएंगे, लिंग बताएंगे, वचन, काल, कर्ता, कर्म सब बताएंगे उसके अंदर। क्रिया विशेषण में हम उसका भेद बताएंगे, क्रिया बताएंगे और किस क्रिया की विशेषता बता रहा है वो क्रिया बताएंगे। संबंध बोधक में हम उसका भेद बताएंगे जिससे उसका संबंध दर्शाया गया है, एक चीज़ का दूसरी चीज़ से, एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से, एक वस्तु का दूसरी वस्तु से, उस उन दोनों का संबंध का वर्णन करेंगे। समुच्चय बोधक में हम भेद बताएंगे। फिर हम ये बताएंगे कि ये भेद समानाधिकरण का है या व्याधिकरण का है। विस्मयादि बोधक में भेद बताएंगे कि विस्मयादि बोधक का कौन सा भेद है, साथ ही साथ उसका भाव भी बताएंगे कि ये हर्ष के लिए इस्तेमाल हुआ है, शोक के लिए इस्तेमाल हुआ है, आश्चर्य के लिए इस्तेमाल हुआ है। अब सबसे पहले हम देखते हैं संज्ञा। संज्ञा का पद का लिंग, वचन, कारक, क्रिया के साथ संबंध तथा संज्ञा का भेद बताया जाता है। जैसे कि बालक खेल रहा है, अब इसमें बालक है वो अंडरलाइन किया गया, रेखांकित किया गया है। अब बालक क्या है भाई? सबसे पहले हमें पता है बालक संज्ञा है। फिर हमें ये भी पता है बालक का कोई नाम नहीं है तो ये जातिवाचक संज्ञा है। अब हम देख रहे हैं बालक खेल रहा है, यानी रहा है, एक ही बालक है तो एक वचन हो गया। अब हम देख रहे हैं बालक क्रिया है, उसमें रहा है, रही नहीं है, क्योंकि बालक तो कोई भी हो सकता है, बच्चा तो हम लड़की को भी कह सकते हैं, लड़के को भी कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो क्रिया है वो पुल्लिंग है, तो यानी बालक हमारा क्या है? पुल्लिंग है। ठीक है, बालक खेल रहा है किसके अकॉर्डिंग है? कर्ता के अकॉर्डिंग है, मतलब कर्ता के अनुसार है काम है जो, बालक इसका कर्ता है तो ये कर्ता कारक है। ठीक है, इस प्रकार क्रिया भी बता सकते हैं कि किस क्रिया का कर्ता है, खेलने का जो क्रिया उसका कर्ता है। इसके बाद है सर्वनाम। सर्वनाम के भेद तथा उपभेदों का नाम, लिंग, वचन, कारक तथा क्रिया से संबंध बताया जाता है। जैसे कि देखिए, मैं लिख रहा हूँ, मैं सर्वनाम है, हमें पता है क्या है, ठीक है, सर्वनाम है। मैं लिख रहा हूँ, क्रिया पुल्लिंग है, यानी कि मैं क्या है, पुल्लिंग है। ठीक है, फिर हम इसका करते हैं कि मैं कौन सा पुरुष है, उत्तम पुरुष है, अपने लिए इस्तेमाल हुआ उत्तम पुरुष है, कौन सा, मैं लिख रहा हूँ, क्रिया में मैं मुख्य है यानी कर्ता कारक है, और कौन सी क्रिया का है, लिखने की क्रिया का है।
इसी प्रकार से देखिए विशेषण, विशेषण में भी हम उसका क्या बताएंगे, भेद बताएंगे, उसके उपभेद बताएंगे, फिर लिंग बताएंगे, वचन बताएंगे, उसका विशेष्य भी बताएंगे कि वो उसका विशेष्य कौन सा है। जैसे कि देखिए काला घोड़ा दौड़ रहा है, यहाँ पर जो काला शब्द है वो रेखांकित किया गया है। किसकी विशेषता बता रहा है? अभी घोड़े की विशेषता बता रहा है। कौन सा विशेषण होगा? काला है, रंग है, उसका रंग बता रहा है। कौन सा होगा? गुणवाचक विशेषण होगा। विशेष्य क्या है इसका? घोड़ा है। तो इस प्रकार से कि काला विशेषण हमने कहा था, घोड़ा है मतलब पुल्लिंग है और एक ही है तो एक वचन है, और विशेष्य क्या होगा इसका? घोड़ा होगा। तो इस प्रकार से ये हमारा क्या है, विशेषण का पद परिचय है। बात करते हैं क्रिया की। मोहन हंसता है, क्रिया में हमें क्या क्या बताना है भाई? उसका लिंग, भेद, वचन, धातु, काल, वाच्य सब बता सकते हैं हम क्रिया में। जैसे कि मोहन हंसता है, यहाँ हंसता है उसको और रेखांकित किया गया है, यानी हंसना क्या है, क्रिया है। सबसे पहले हमें पता है कि ये क्रिया है। अब हमें ये पता करना है कि अकर्मक है या सकर्मक है। हमें देख लिया कि ये अकर्मक है, हमने लिख दिया अकर्मक क्रिया है। हंसता है, मोहन एक है और वो हंसता है, यानी एक वचन है। और मोहन हंसता है, हंसती नहीं है। अगर हंसती होता तो स्त्रीलिंग होता, यहाँ हंसता है क्रिया तो ये पुल्लिंग है। अब ये हंसता है यानी वर्तमान समय की बात कर रहा है तो ये वर्तमान काल का है। यहाँ पर मोहन मुख्य है तो कर्तृवाच्य बन गया, क्योंकि कर्ता इसका मोहन है और कोई नहीं है, कर्म उपस्थित ही नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, ये कर्तृवाच्य हो गया। फिर इसमें धातु कौन सी हुई, हंस, हंस धातु है। हमने जब क्रिया की थी तो उसमें धातु पड़ी थी कि कोई भी मूल रूप से जो भी शब्द होते हैं उनसे बहुत सारे शब्द बनाए जाते हैं, जैसे हंस से हंसना, हंसता, हंसती, हंसाना, हंसाया, ऐसे बहुत सारे शब्द बनते हैं। तो ये मूल रूप इसमें क्या है, हंस है। अब बात करते हैं क्रिया विशेषण की। क्रिया विशेषण में हम उसका क्रिया विशेषण का भेद बताते हैं और किस क्रिया की विशेषता बताई जा रही है ये बताते हैं। जैसे सुमित तेज चलता है, अब जो तेज शब्द है वो क्या है, हमें पता है चलता से पहले यानी क्रिया से पहले है तो वो क्रिया विशेषण है। तेज है यानी कि वो कैसे चलता है, क्रिया किस ढंग से हो रही है ये बता रहा है, तो वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। तो इससे हमें साफ पता चलता है। और किस क्रिया की विशेषता बता रहा है, चलने की क्रिया की, यानी चलता है क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो इस प्रकार से हम क्रिया विशेषण का पद परिचय दे सकते हैं। अब बात करते हैं संबंध बोधक की। संबंध बोधक जैसे कि हमने किए थे, दो वस्तुओं, दो व्यक्ति वस्तुओं का आपस में जो संबंध दिखाता है वो संबंध बोधक होते हैं, जिसमें कि तुलना की जाती है, एक दूसरे के साथ दिखाया जाता है, एक किसी के सामने बताया जाता है, मतलब जैसे घर के सामने, मंदिर के सामने, बाग के पीछे, ऐसे ही एक दूसरे को दिखाना, साथ में जोड़कर दिखाना संबंध बोधक होता है ना। तो हमने जो किया था उसमें अब पद परिचय में क्या है, जैसे आशा की अपेक्षा लता गंभीर है। अब की अपेक्षा आपको रेखांकित कर कर दिया गया है, हमें बताना है, हमें पता है कि ये लता और आशा के संबंध को दिखा रहा है, तो ये संबंध बोधक है। और किसका संबंध दिखा रहा है, आशा और लता का। इस प्रकार से हम संबंध बोधक का पद परिचय दे सकते हैं। साथ ही है समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक का भेद तथा उसका आपस में संबंध बताया जाता है। जैसे यहाँ पर है कि तुम पेन और पेंसिल ले लो, पेन और पेंसिल, हमें पता है पेन और पेंसिल एक जैसी ही चीज़ें हैं, एक समान है, तो इसमें क्या आएगा? समानाधिकरण और समुच्चय बोधक है। हमें साफ पता लग रहा है कि समुच्चय बोधक है और दो वस्तुओं को आपस में जोड़ रहा है, दो व्यक्तियों को आपस में जोड़ रहा है, दो वाक्य वाक्यांशों को जो आपस में जोड़ता है वो क्या होगा? समुच्चय बोधक। इसके भेद भी हमने किए थे, समानाधिकरण भी और व्याधिकरण भी। तो ये दो समान वस्तुओं के लिए और का इस्तेमाल हुआ है, तो ये कौन सा है? समानाधिकरण। इस प्रकार से हम आ, क्या है इसका जो हमारा समुच्चय बोधक समानाधिकरण है उसका समुच्चय बोधक नहीं, मतलब समुच्चय बोधक पद का परिचय दे सकते हैं। इस प्रकार से हम संबंध दिखा सकते हैं किसका? पेन और पेंसिल का आपस में संबंध दिखाया गया है हम। और अब हम बात करते हैं विस्मयादि बोधक। विस्मयादि बोधक शब्द कब हमने पढ़ा था? जब हमने अव्यय पढ़े थे, तो उसमें हम क्या बताएंगे भाई, जैसे वाह क्या छक्का मारा है। अब इसमें जो वाह शब्द है वो क्या है, ये तो हमें साफ पता लग रहा है विस्मयादि बोधक है, यही हमें बताना है कि ये विस्मयादि बोधक है। फिर इसका भाव बताना है, क्योंकि वाह शब्द होता है आश्चर्य के लिए भी इस्तेमाल हो जाता है, खुशी के लिए भी हो जाता है, तो यहाँ पर किसके लिए? ये हर्ष के लिए है, तो यहाँ पर हर्ष को दिखाने के लिए, हर्ष उल्लास को दिखाने के लिए। तो इस प्रकार से हम इसका पद परिचय दे सकते हैं। उपरोक्त जितने भी हमने पद परिचय पढ़े हैं वो हमारी सारे जो विषय हैं, जो भी टॉपिक हैं वो हमने किए हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, काल और वाच्य और अव्यय, सारे कारक जो वो सारे हम विषय हमने किए हुए हैं। एक बार हमें उन विषय को वापस से दोहराने की आवश्यकता है पद परिचय को करने।